आज हम लेके आए हैं सूजी और आलू का मज़ेदार नाश्ता। ये मज़ेदार नाश्ता मात्र 10 मिनट में बनके तैयार हो जाता है। खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी। ये बहुत कम तेल में पका होता है और इस नाश्ते की बात ये है कि आप इसको 10 मिनट में बना सकते हो। सुबह का ब्रेकफास्ट हो या शाम की हो, छोटी मोटी भूख, बच्चे हो या बड़े, सबको बेहद पसंद आएगा और एकदम क्रंची और डिलीशियस नाश्ता। इस नाश्ते को बनाना स्टार्ट करते हैं। अगर मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो नाश्ता बनाने के लिए सबसे पहले हमने कढ़ाई में दो चम्मच तेल ऐड कर देना है। तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो यहाँ पर आधा चम्मच जीरा ऐड कर देंगे। अब यहाँ पर हमने एक कटोरी सूजी ली है। सूजी को इसमें डाल देना है। इसको अच्छे से हम मिक्स करते जाएँगे। गैस की फ्लेम को स्लो रखेंगे। इसको साथ में चलाते जाएँगे और इसको हम एक मिनट तक भून लेते हैं। गैस की फ्लेम को स्लो रखेंगे। अब यहाँ पर हम इसको एक मिनट तक अच्छे से भूनते हुए हो गया है। यहाँ पर हम नमक ऐड कर देते हैं। चलाते जाएँगे नमक और साथ में मिक्स कर लेते हैं सूजी को। अब यहाँ पर आपने एक कटोरी पानी लेना है। हमने एक कटोरी सूजी ली थी तो एक कटोरी इसमें पानी लेना है। नॉर्मल पानी लेंगे और इसको हम चलाते रहेंगे ताकि जो सूजी में वो गुठलियाँ ना पड़े। तो इसको मिक्स करते जाएँगे। तो यहाँ पर पानी है, वो सूजी है, बहुत जल्दी पानी को एब्जॉर्ब कर लेती है और इसको मिक्स करते जाएँगे। गैस की फ्लेम को हम स्लो ही रखेंगे और इसको हम एक से डेढ़ मिनट तक सूजी को पका लेते हैं। जब सूजी है एक आटे की फॉर्म में इस तरीके से आने लगेगी तो आपकी जो सूजी है वो बहुत अच्छे से पक चुकी है। यहाँ पर हमने दो चम्मच तेल ऐड किया था, आधा चम्मच जीरा ऐड किया था और आधा चम्मच हमने नमक ऐड किया था, एक कटोरी पानी ऐड किया था। तो यहाँ पर हमारी जो सूजी है वो अच्छे से देखिए एक डो की फॉर्म में आ गई है। इसको ठंडा होने देते हैं। जब सूजी अच्छे से ठंडा हो जाए तो यहाँ पर हम आधा कटोरी अरारोट ऐड कर देते हैं। इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। यहाँ पर एक आटे की फॉर्म में इसको ले आते हैं हम, जैसे आटा वगैरह गूंथते हैं तो इसको अच्छे से मिक्स करते जाएँगे। तो इसको आपने गूंथते रहना है। अगर यहाँ पर आपको थोड़ी सी ये लगे कि आटा गूंथ नहीं रहा है तो यहाँ पर आप दो से तीन चम्मच पानी इसमें ऐड कर दीजिएगा। तो इसको हमने अच्छे से चिकना डो बना लेना है।
तो देखिए आटा हमारा जो है बहुत अच्छे से इस तरीके से चिकना कर लिया है और एकदम मज़ेदार हमारा आटा बनके तैयार हो गया है। यहाँ पर हमने आलू लेने हैं। आलू हमने अच्छे से मैश कर लिए थे, चार आलू, और यहाँ पर हमने एक प्याज लेनी है, एक हरी मिर्ची लेनी है, इसको बारीक चॉप कर लिया था, प्याज को भी बारीक चॉप कर लिया था। दस से बारह हमने कड़ी पत्ता लेना है और उसको भी हमने कट कर देने हैं। आधा चम्मच धनिया लेना है, आधा चम्मच हल्दी पाउडर लेना है, आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर लेना है, आधा चम्मच गरम मसाला लेना है, नमक लेना है आधा चम्मच। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेने हैं, मिक्स कर लेते हैं और आलू की स्टफिंग बनके तैयार हो जाएगी। इसको हम मसाले के साथ बहुत अच्छे से हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो आलू की स्टफिंग हमारी बिल्कुल अच्छे से रेडी है। तो यहाँ पर हमारा आटा भी देखिए काफ़ी अच्छे से सेट हो चुका था। यहाँ पर आपने आटा लेना है और इसको हमने क्या करना है, बड़ी सी लोई लेनी लगा लेंगे, मतलब बड़ी रोटी से भी ज़्यादा आटा लेना है और थोड़ा सा सूखा आटा लेना है और इसको हम अच्छे से बेलेंगे। इसको हमने पतला नहीं रखना, थोड़ा सा मोटा रखना है, थोड़ा सा थिक रखना है। तो अभी आपको साइड से ऐसा लग रहा होगा कि आटा फटा हुआ है, तो इसकी क्या बनेगा। तो यहाँ पर मैं क्या करती हूँ, चाकू लेती हूँ, जो इस तरीके की साइडें कटी हुई हैं, इसकी हमें टेंशन नहीं लेनी, इसको हमने इस तरीके से काट लेना है। और जो बाकी का जो आटा है वो साइड से हम इस तरीके से निकाल देंगे, उसको दोबारा इस्तेमाल कर लेंगे। तो यहाँ पर आपने इस तरीके से कट करना है बीच में से। तो अब हमने इसको चार भाग में इस तरीके से काट लिया है। यहाँ पर आपने आलू की स्टफिंग रखनी है और बहुत अच्छे से इसको फैला लेना है, चारों तरफ अच्छे से फैला लेंगे। तो मैं यहाँ हाथों से इसको अच्छे से फैला लेती हूँ। अब हमने दूसरी साइड पे जो है स्टफिंग नहीं लगानी, इसको हमने इस तरीके से बंद कर देना है। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, थोड़ा सा इसको अच्छा और दिखने में भी अच्छा लगे तो हमने क्या करना है, चक्कू लेना है। चक्कू से हमने इस तरीके की कोई डिज़ाइन बना देनी है। आप जैसी डिज़ाइन बनाना चाहते हो उस तरीके से बना लीजिएगा। मैं चक्कू से इस तरीके से बना रही हूँ, इसे देखने में भी अच्छी लगती है और बच्चों को भी बहुत अच्छी लगती है कि कुछ अलग सा बनाया है। तो यहाँ मैं दोनों साइड से इसको अच्छे से कट कर लेती हूँ। तो देखिए इस तरीके से आपने डिज़ाइन बना लेनी है, बहुत आसानी से ये डिज़ाइन बन जाती है। तो हमने यहीं यहाँ पर सभी नाश्ते को बना के रख लेना है पहले।
अब इसको हम दूसरी साइड से भी इसी तरीके से बना लेते हैं। तो देखिए हमारा जो नाश्ता है हमने सभी को बना के रख लिया है। बहुत अच्छा जो है इस तरीके का डिज़ाइन बना लीजिएगा। अब इनको चलते हैं फ्राई करने की तरफ। तो फ्राई करने के लिए हमने तेल पहले से ही गर्म होने के लिए रख दिया था। यहाँ पर हमने डीप फ्राई नहीं करना, थोड़ा सा तेल लेना है और तेल में थोड़ा सा ही इसको छोड़ देना है और अच्छे से इनको सेक लेना है। तो हम यहाँ पर जितने आपके नाश्ता इसमें आना चाहते हैं पैन में आप उतना नाश्ता रखिएगा, चाहे आप इसको कढ़ाई में भी फ्राई कर सकते हो। तो यहाँ पर एक साइड से आपका नाश्ता सिक जाए तो इसको आप किसी फोक से, चम्मच से आप इसको पलट दीजिएगा। कुरकुरा होने तक सेकते रहना है आपने। तो यहाँ दोनों साइड से देखिए काफ़ी अच्छा कलर आ गया है, नाश्ता एकदम बढ़िया क्रंची बनके तैयार हो चुका है। इससे ज़्यादा फ्राई हम नहीं करेंगे इसको। तो इसी तरीके से आपने नाश्ते को सभी को बना के रख लेना है। हमारा नाश्ता बनके बिल्कुल तैयार है, एकदम क्रंची और सुपर टेस्टी नाश्ता। देखने में भी अच्छा लगता है, कुछ अच्छा सा अलग सा मिला है खाने के लिए। तो आप भी जल्दी से बनाइएगा और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कैसा लगा आपको सुपर टेस्टी सूजी आलू का नाश्ता। मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ, कोई ज़्यादा इसमें ऑयल नहीं है। स्टफिंग भी हमने ऐसे ही बनाई थी जैसे हम पराठे वगैरह बनाते हैं। तो कैसी लगी रेसिपी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, जब तक बने रहिएगा Rupesh Ki Rasoi में और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और एक लाइक कर दीजिएगा रेसिपी।